दोस्तों बिहार बेल्ट्रोन में अभी जो भी कारपालक सायक रजिस्टेशन कर चुके है आप लोका रजिस्टेशन का डेट 15 मई तक रखा गया था सकेंड चांस दी गई थी फिर से एक नया लेटर जारी कर दी गई है यहाँ पे समय लेंगे समान पर सासन व्युहाग बेप कित्या जीलों से दखता परिछा है तो रजिस्टेशन में करम में छूटे हुए स्योग अभ्याठ्यों का रजिस्टेशन है तो प्राप्त अनुरोत तथा री रजिस्टेशन की कम उपलब्दी के कारण दिनांग 4-5-2023 से 8-5-2023 तक रखा जा रहा है उप्त करम में री र प्राप्त करें कि एकजाम कब होंगे तो आगे समय लिजे कहां पर दिखे बताया जारा कि अता अनुरोत हो की छुटे हुए स्योग अभ्यार्थियों का री रेजिस्टेशन इस अब्दी में निश्चीत रूप से कर लेने उक्त करम में समंधित अभ्यार्थियों को री र आचकार दोस्त निठार में यं वैसर करवाह करने की किरपा करेंगे इसमें साब्तोर पी बताया गया जो भी छाद रजी स्टेशन नहीं करते है उसे पैनल से हटा दी जाएगी और इस क्योंकि आप लोग को एक बार चांस दी जा दिया, इसके बाद कोई भी चांस नहीं दी जाएगी, ठीक है, इसमें साबतोर रुपे बताया गया, और लास्ट डेट जो है, पंदरा पांच दुहजार तश तक रखा गया, ताभी जो भी कारपालक सायक रजिस्टेशन कर चुक पर एकजाम के रिगार्डिंग कोई सूचना आने वाले हैं, आप लोग अपना देख सकते हैं, या आप लोग को वीडियो के मादने हमसे जानकाई दे दी जाएगी, तो अभी जो भी कारपालक सायक रजिस्टेशन कर चुक है, तो आप लोग का CBT का कोश्टन भी परवाहि करके हाई लिख दीजेगा और CBT कोश्टन लिख के आप भेज सकते हैं, आप लोग को CBT का कोश्टन मिल जाएंगे, माद 200 रुपया आप लोग को पे करना है, 10,000 कोश्टन मिल जाएंगे, 100% आप लोग गरेंटी के साथ कोई लिफाय करेंगे, अब की बार जो एकजाम हने वाले बेल्टोन के मादियाम से वो बहुत ही हाड एकजाम ली जाती है, टोटल सार्थ नमर का कोश्टन पोशे जाएंगे, उसमें 50% लाना अनिवार जाए, इसके डिगाडिंग हम बहुत सारे वीडियो में जानकाई दे चुके है, आप लोग का जो एकजाम हने वाले है, एक दिन ही लिए जाएंगे, इसलिए आप लोग को करी महिनत करना है, ताकि आप लोग क्वाइलिफाय कर जाएंगे, बेल्ट्रोन से, जो भी अभी कारपालक सायक है, क्योंकि 42 चाद परतिक्छा कर रहे है, और जो सेवा वापस किया होंगे, तो टोटल अभी तर, 4000 के उनी सबचात का पैनल बनने वाले है, इसलिए आप लोग करी से करी महिनत कीजिए, ताकि बेल्ट्रोन से आप लोग क्वाइलिफाय कर जाएंगे, तो क्वेश्चन लेना है तो आप लोग वाट्साप कर लेजिए, और भी कोई जान करें चाहिए, तो आप लोग कोमेंट कर के पूछ सकते हैं, धन्यवाद